चली नमस्कार दोस्तों सुवागत हैं आप सभी का लेयर 3 PNST नर्सिंग है ठीक है तो अज आपके लिए MP PNST की बारे में बता देता हूं कि MP PNST की तैयारी कैसे करनी है आप अगर प्रेक्टिस सेट लेना चाहते हो तो कैसे लेना है प्रेक्टिस सेट कैसे रहेंगे उसमें क क्या क्या क्योशन आएंगे जो हमको डेली क्लास रहेंगे वो कैसे मिलेगी क्योंकि अब आपके पास बचब हैं 12 दिन कितने दिन 12 दिन एडमिट कार्ड कव आएंगे सब कुछ आप इस वीडियो में देख लेजे कल का जो CG BAC का पेपर हुआ था कल मैंने आपको रात को सोल करवा दिया था जो भी पढ़ाया था सब आया था ठीक है इसलिए ज्यादा टेंशन न लें कि एक्जाम में आएगा या नि आएगा ठी लेंगे उसके बाद प्रेक्टिसेड भी बता दो किस तरह से लेना है कैसे मिलेंगे क्या क्या क्योशन जाएंगे चलिए पहले जो नया है चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा बेल आइकोन प्रेस कर लेजेगा आपको कोई भी समस्या आ रही हो तो आप जरूर पूछ ले जिनको तयारी करनी अच्छे से कर लेजेगा मैं सब कुछ बता गएंगे की से तयारी करनी और कैसे सेलेक्शन लेना है ठीक ότι चैनल को सबस्क्राइब यह पहला question आया है उसका answer एग यह दूसरा question यह इसका answer ठीके इस तरह से आपको विवस्ते type करके करवा राके सारे question जो exam में पूछे हुए थे यह 30 questions, यह लिज़े, यह 30 questions दे, फिर physics के questions आ गए हैं, इस सारी, यह physics के question, 30 questions physics के, हर एक question के इंच्छांस, ठीक है, यह ओगा physics के, 30 questions आपके English के लिए, साथ क्योशन आपके बाइलोजी और जुश्लोजी के लिए ठीक है ये क्योशन के नीचे आंसर ये टोटल मिलाकर आपको डिर्सो गीशन है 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 एक में ये 150 कुशन इस तरह से आपको क्योशन आंसर इस तरह से आपको प 얼frage responsible झाले एक सेट मिलेंगे आपको 15 कितने सेट मिलेंगे 15 15 2250 क्योशन यह मिलेंगे और NCRT की जो 11 की जो बूक आती है उसके चेप्टर वाइस क्योशन है 300 500 जितने भी हो वह भी आपको इसके साथ पुरी मिलेंगे अगर 500 होंगे मतलब टोटल मिलाकर यह समझ लो आपको 3000 क्योशन मिलेंगे पच्चिस सो से 3000 क्योशन के बीच में आपके यह क्योशन रहेंगे इनको एक बार पढ़ लेना है क्योंकि देखो लास्ट टाइम पे जितना ज्यादा प्रेक्टिस करोगे उतना आपको फाइदा राएगा तो ये अगर आपको लेना चादे हो तो आप ले सकते हो ठीक है? क्योंकि देखू practice तो कड़ना ही पड़ेगा प्रेक्टिस नहीं करोगे तो क्या करोगे ठीक है? तो ये 99 रुपए का offer चल रहे हैं जिनको लेना है ले सकते हैं 99 रुपए में 15 प्रेक्टिस सेट और अर्यान्त के क्योशन यह तो मैंने आपको सेट बता दिया कैसे लेने हैं आप मुझे इसी नंबर पर क्योशन आंसर भी बता दिया मैंने आप मुझे इसी नंबर पर गूगल पर फोन पर पेटियम या आप अगर यह भी नहीं चलाते हो आप अगर दुसरे किसी से भी करवाना चाहते हो तो भी आप करवा सकते हो वो करके इस नंबर पर वोट्स आप इसकिन्शोट भेजना है उसके बाद आपको यह सारी पीडियाप मिल जाए ठीक है तो पच् पीएंसटिक के ओल्ड पेपर लेना है तो वो भी मिल जाएंगे दो हजार देखो आप तो पड़ो जो मटेरियल है सब देंगे दो हजार साथ से दो गजार कुनिस तक के सारे ओल्ड पेपर आपको मिल जाएंगे ठीक है वो मिल रहे हैं मात्र मात्र 49 रुपए बहुत कम पीस में इसलिए क्योंकि रेंज करना पड़ते हैं इसलिए आपकी ये फीस रख रहे हैं ठीक है क्योशन टाइप करना पड़ते हैं इसलिए 99 दोनों लगभग लगभग 35 से 40 प्रेक्टिसेट अगर 35 मानो 35 इंटू 150 करेंगे तो कितने क्योशन हो अगर मैंने 35 सेट भी मान लिए 35-40 सेट हैं लेकिन 35 सेट भी मान लिए तो भी आपके 5250 तरे 500 क्योशन हो रहे हैं 155 रुपए ठीक है ये आपको पढ़ना है सर क्योशन ये सब पढ़ने के बाद अगर इसमें से आएंगे कि नहीं आएंगे क्योशन सर आप पढ़ा रहे हैं वो आएंगे कि नहीं आएंगे सर आमने बूक लिए उसमें से आएंगे कि नहीं आएंगे तो ये तो कोई भी नहीं बता सकता कि क्योशन कहां से आएंगे ये तो लास् इसी का भी आया था मैंने आपको कल पेपर करवाया था और आपने ही सही आंसर बतायते जो भी पढ़ाया था सब आया था कि नहाया था इसी प्रकार ये प्री नर्सिंग ज्यादा लेवल का नहीं होता ज्यादा टेंशन नहीं सब कुछ बढ़िया होगा ठीक है तो ये तो आपके प्रेक्टिस सेट हुए ये देखो प्रेक्टिस सेट क्योशन आंसर आप बोलते हो सर डेमो दिखा तो ये लीजी आपका डेमो इस इसके बाद अब आपको जो डेली फ्लाई क्लास आना है वो भी आना है ठीक है क्योंकि अब 14 दिन में हम इतनी मेनद करेंगे इतनी मेनद करेंगे कि आप भी कहोगे कि सर अच्छा लगा ठीक है अब आपके पास क्या-क्या है ये तो आपको पढ़ना है दूसरा आपने जो अभी कहीं नहीं जाना है बारा दिन कहीं नहीं जाना है बस पढ़ाई में मन लगाना है नहीं तो वेकेंसी कब आएगी क्या पता ठीक है अब जो भी पढ़ रखा है उसका आपको रिविजन मारना है ठीक है यह आपके बाद समझ में आएगी प्रिक्टिस सेट कैसे लेना है रिविजन क्लास केसे करना है, जितना भी पढ़ रहा है, रिविजन कर ले रहा है, अब मैं भी आपकी रिविजन क्लास चालू कर दी है, तिक है, जिसमें मैं आपको सब कुछ पढ़ाऊ हूँ, अब मैं आपको क्या-क्या पढ़ाऊ हूँ, हम आपको पढ़ाएंगे, रिवि पेपर करवाएंगे ओल्ड पेपर तो अरेंज करने पर देख के अभी 2022 किसी पर नहीं मिलते जो एक्जाम देकर आया उन्हें पर भी नहीं मिलेंगे तो यह भी कहीं से अरेंज करा के 2021 के पेपर बहुत जल्दी में अरेंज करा दूँ ठीक है अब एक चैनल पे इतनी सारे क्लासे नहीं होगी तो मैं आपको सब कुछ बता हुआ कि किस चैनल पे कौन सी क्लास लेंगी सबी कुछ बता हुआ ठीक है आपकी सुबे साड़े साथ बजे क्लास रहेगी नो बजे क्लास रहेगी साड़े बारा बजे क्लास रहेगी तीन बजे क्लास रहेगी पांच बजे क्लास रहेगी आठ बजे क्लास रहेगी और रात की साड़े नो बजे क्लास रहेगी और हो सकता है तो रात की साड़े तस बजे भी क्लास रहेगी यह सारा टाइम एक बार आप देख लेना, 1,2,3,4,5,6,7,8 इसमें आपकी रिकोर्डर क्लास भी रहेगी, सब कुछ रहेगा इसमें, ठीक है? सुभे साड़े साथ, सुभे नो, साड़े बारा, तीन, पाँच, आठ, साड़े नो और साड़े दस ये बिलकुल क्लास चलने वाली है आपकी ठीक है? अब किस किस चैनल पर चलेगी वो भी बता देता हूँ आपको क्योंकि Old Paper 2021-22 के अलग चैनल पर होंगे क्योंकि एक ही चैनल पर इतनी क्लास नहीं होती है, इतना notification नहीं जाता है, इसलिए मैं आपको बता देता हूँ देख लीजे, इस चैनल पर अभी जो यह वीडियो आया Layer 3 PNHT Nursing Exam पर आपकी रोज क्लास हो रही है, English की क्लास हो रही है, यह मैंने आपको कल पेपर करवाया था, को क्या करना देखो, चैनल को यहां से आपको subscribe करना है और bel on press करना है ठीक है, अब आपको विडियो अगर लेट हो जाओ, तो काहां से यह देखो, यह मैंने कल ही वीडियो कराया था, यह 2022 का फेपर सोल कराया था, पूरा, यह 36 गर में कैसा पेपर आया था, यह English की आप आउ तो विडियो पर जाना है आपको यह बीडियो दिखेंगे देखो 10 गंटे पहले 11 गंटे पहले गुद्निस गंदे पहले प्लेलिस्ट बहुत सारे प्लेलिस्ट बनी हुई ठीक है तो यह आप इस पर चले जाना है इसके बाद एक और चैनल बता देता हूं मैं आपको इस पर तो आपकी सारी क्लासे डेली हो रही है एक दो चैनल और बता हूं क्योंकि नोटिपकेशन अगर करना है यहाँ पर देख लो आपके सारे वीडियो मैं ने पूरा ने मी डाल रखें देखो यहाँ पर आपको मिलेंगे यह सारे वीडियो डाल रखेंगे केमेस्ट्री भी है इसमें आपको सब कुछ मिलेगा इस यह सारे क्यूश्टन देखा यह Chemistry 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 PNHT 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 ठीक है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल पर आपको अभी लेटेस्ट वाले अभी जो लेटेस्ट एक्जाम हुई थी 2022 वाले या तो रिकोड़ेट मिलेंगे या लाई मिलेंगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि एक चैनल पर इतना नोडिफिक्शन नहीं आ रहा है इसलिए मैंने आपको यह डिसाइड कर रहा है कि इस बार एक और चैनल यह वाला इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना और इस पर आपको क्लास मिलती रहेगी एक और बता देता हूं इस पर भी मिलेगी एक PNST की यह सब तो आपको इस पर भी क्लासे मिलेगी मतलब आपको दोनों तीनों चैनल को सब्सक्राइब करना है इन 14 दिन में और जो हमसे फ्री ग्रूप में एड होना चाता है वो भी बिल्कुल एड हो सकते हैं जो हमसे डेली फ्री क्लास में जुड़ोना चाता है तो इस अब हम आपके लिए इतनी क्लासे लेकर आ ठीक है तो यह 12-14 दिन है आपके एडमिट कार्ड कब आएंगे 30 जून गो जिस दिन मेरा बड़्डे है न उस दिन आपके एडमिट कार्ड हम इश्यू करवा देंगे टेंशन मतलों 5 दिन के बाद आपके एडमिट कार्ड आने व आज तो पूछ लीजेगा कल मैंने आपको सीजी बेसी का बताया था स्टेटर भी डाला था बहुत सारों के अच्छे नंबर आये थे पेपर भी मैंने सोल करा दिया था इसलिए ज्यादा टेंशन नह ले तो आज वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्य बाल रात लेकिन लेक्षण ही जीत है इस 12 दिन में सेलेक्शन लेना कोई समय से आक तो जरूर पूछे वीड़ो देखने के लिए आप सभी मेरे प्यारे भाईबेनों का बहूद बहुत धन्यादा